हेलो दोस्तों, Himachal GYAN Bhandar में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसे कि आप सबको पता है, हम पढ़ रहे हैं मैथमेटिक्स की सेवन EXERCISE को, इंटीग्रेशन को। तो इससे पहले हमने EXERCISE-7.1 के question number one to fifth method of inspection से जिन क्वेश्चंस को करना था वो हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया है। तो अब हम सिक्स टू ट्वेंटी क्वेश्चन यानी कि सेवन पॉइंट वन को हम आज ख़त्म कर देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और उससे पहले जो हमने क्वेश्चन किए वन टू फिफ्थ वो मेथड ऑफ इंस्पेक्शन से किए थे, लेकिन अब से हम जो इंटीग्रेशन फार्मूलेज का यूज़ करके हम क्वेश्चन को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन है integration of four e three x plus one. तो इस तरह के क्वेश्चन को में आपको करना क्या है, जैसे आपको दिया होगा integration of a x plus b x d x, इस तरह से दिया है। तो आपको करना क्या है, ए एक्स की इंटीग्रेशन अलग से फाइंड आउट करनी है और बी एक्स की इंटीग्रेशन अलग से फाइंड आउट करनी है, ताकि आपको इंटीग्रेशन करने में सिंपली आप इंटीग्रेशन को कर सके। तो आपको ए एक्स की इंटीग्रेशन अलग से करनी है और बी एक्स की इंटीग्रेशन अलग से करनी है, तो आपको इस बात का ध्यान रखना है। तो इस क्वेश्चन में देखो क्या दिया है हमारे पास। इस क्वेश्चन में हमारे पास दिया गया है four e three x plus one. तो फोर ई थ्री एक्स की इंटीग्रेशन अलग से करो और वन की इंटीग्रेशन अलग से करो। तो जब आपने इस तरह से किया तो फोर ई थ्री एक्स, अब देखो integration of e three x क्या होता है, फोर तो कांस्टेंट है तो फोर तो फोर ही रहेगा, लेकिन ई थ्री एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है, ई थ्री एक्स ही होती है। लेकिन इंटीग्रेशन में क्या होता है, इंटीग्रेशन में जब आप इस तरह से करते हैं ई थ्री एक्स की, तो ई थ्री एक्स तो ई थ्री एक्स रहेगा, लेकिन थ्री एक्स को आपको डिफ्रेंशिएट करना पड़ेगा डिनोमिनेटर में जाके। तो d by d x of three x जब आप करोगे तो वो थ्री आ जाएगा। तो इस तरह से e three x upon three आपका हो जाता है। तो four by three e three x और वन की इंटीग्रेशन तो एक्स होती है, क्योंकि हम with respect to d x कर रहे हैं इसलिए एक्स। अगर यहाँ पर डी वाई होता तो वाई लिखना होता, टी होता तो टी लिखना होता, क्योंकि यहाँ पर हम with respect to d x कर रहे हैं इसलिए हमारा एक्स आ जाएगा। तो ये आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो गया। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास integration of x square bracket one minus one by x square bracket close d x. तो ये आपकी इंटीग्रेशन है, इसको आपको सोल्व करना है। इसलिए हम क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर को हम मल्टीप्लाई कर लेंगे one minus one by x square के साथ, ताकि हमें क्वेश्चन को सोल्व करने में सिंपली हम क्वेश्चन को सोल्व कर सके। तो एक्स स्क्वायर को आपने इनसे मल्टीप्लाई किया तो एक्स स्क्वायर इंटू वन हमारे पास एक्स स्क्वायर आ गया, और इसके साथ किया तो x square upon x square आ गया जो कि वन हो जाएगा। तो इस तरह से x square minus one d x हो गया। तो मैंने क्या बोला था, आपने इनको अलग अलग करना है तो एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन अलग से करो, वन की इंटीग्रेशन अलग से करो। एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन जब आपने की तो वो आपकी हो जाएगी एक्स क्यूब अपॉन थ्री, क्योंकि एक हमने क्या बोला था, जब इस तरह का मैंने आपको प्रीवियस में बता दिया था कि इंटीग्रेशन को करते कैसे है। जैसे कि हमारे पास दिया गया है एक्स वन, तो इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी, इसकी इंटीग्रेशन होगी एक पावर बढ़ जाती है, यानी कि वन है तो वन प्लस वन और नीचे में डिनोमिनेटर में वन प्लस वन ऑटोमेटिकली आ जाता है आपके पास। तो इस तरह से आप करते हैं। जैसे यहाँ पर है एक्स स्क्वायर तो एक पावर बढ़ जाएगी, यानी कि टू है तो टू प्लस वन हो जाएगा और डिनोमिनेटर में टू प्लस वन आपका आ जाता है। तो इस तरह से आपकी इस क्वेश्चन को भी आप सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एट्थ नंबर क्वेश्चन है। तो एट्थ नंबर क्वेश्चन है integration of a x square plus b x plus c d x. तो इस क्वेश्चन में भी आपने क्या करना है, ए एक्स की इंटीग्रेशन अलग से करनी है, बी एक्स की इंटीग्रेशन अलग से करनी है और सी की इंटीग्रेशन अलग से करनी है। अब देखिए सी तो आपका कांस्टेंट है, तो जो भी आपके कांस्टेंट टर्म है उनको बाहर ले लो, इंटीग्रेशन के साइन से बाहर उनको लिख लो। जैसे कि यहाँ, यहाँ पर ए एक्स स्क्वायर है तो ए एक्स स्क्वायर में आपका ए कांस्टेंट है तो ए को आपने बाहर ले लेना है। बी एक्स में आपका बी कांस्टेंट है तो बी को बाहर ले लो। सी में आपका सी कांस्टेंट है, वन ही आपका यहाँ पर रहा। तो इस तरह से जब आपने एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन की तो एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन तो आपको पता है एक पावर बढ़ जाएगी, यानी कि टू प्लस वन हो जाएगा, एक्स क्यूब हो जाएगा और अपॉन में टू प्लस वन आ जाता है। और एक्स यहाँ पर एक्स की पावर वन है, कुछ नहीं होगी, इसका मतलब एक्स की पावर वन होगी तो एक पावर और बढ़ जाएगी, यानी कि x one plus one x square हो जाएगा और नीचे में आपका डिनोमिनेटर में वन प्लस वन आ जाएगा। यहाँ पर one integration of one d x, यानी कि हम इंटीग्रेट कर रहे हैं with respect to d x, तो आपकी इंटीग्रेशन एक्स आ जाएगी। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को भी सोल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका नाइन्थ नंबर। इसमें आपके पास क्वेश्चन है integration of two x square plus e x d x. तो इसमें भी आपने टू एक्स स्क्वेयर की इंटीग्रेशन अलग से करनी है और ई एक्स की इंटीग्रेशन अलग से करनी है। जब आप टू एक्स स्क्वेयर की इंटीग्रेशन करेंगे तो टू एक्स स्क्वेयर में भी टू कॉन्स्टेंट है तो टू को भी आप बाहर ले लो और एक्स स्क्वेयर की इंटीग्रेशन करो। आपने यहाँ पर बिल्कुल एक पैटर्न में चलना है, यानी कि पहले आपने इसको अलग कर लिया, टू एक्स स्क्वेयर को अलग कर लिया, उसके बाद आपने जो कांस्टेंट टर्म है उनको अलग अलग लिख लिया, जैसे कि यहाँ पर किया हुआ है। अब आपने एक्स स्क्वेयर की इंटीग्रेशन की, जो कि हम जैसे लास्ट के टू क्वेश्चन में भी एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन आ रही है तो हमें तो ये पता ही है कि एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन एक पावर बढ़ जाएगी और डिनोमिनेटर में थ्री आ जाएगा टू प्लस वन। और ई एक्स की इंटीग्रेशन तो ई एक्स ही होती है और एक्स को हमने डिफ्रेंशिएट किया है नीचे d y d x of x, तो d y d x of x क्या होता है, वन होता है, इसलिए यहाँ पर डिनोमिनेटर में वन आ रहा है। अगर आपके पास होता है ई थ्री एक्स तो d y d x of three x होता है, यानी कि थ्री आ जाता है यहाँ पर। अगर यहाँ पर फोर एक्स होता ई फोर एक्स, तो फोर एक्स की d y d x of four x क्या होता, फोर, इसलिए फोर आ जाता। तो इस तरह से आपने इस क्वेश्चन को भी सोल्व करना है। अगला क्वेश्चन है integration of under root x minus one by under root x का होल स्क्वायर। तो देखिए यहाँ पर क्या है, ए माइनस बी का होल स्क्वायर यहाँ पर बन रहा है। तो आपने फॉर्मूला जो आपने पढ़ा होगा ए माइनस बी स्क्वायर क्या होता है, a square plus b square minus two a b, या फिर आप ऐसे भी बोलते हैं a square minus two a b plus b square. वही हमने यहाँ पर किया है। हमने किया अंडर रूट एक्स का होल स्क्वायर, अंडर रूट एक्स का होल स्क्वायर, जैसे कि अंडर रूट एक्स का होल स्क्वायर, तो अंडर रूट एक्स को क्या हम इस तरह से भी लिख सकते हैं, एक्स वन बाई टू का होल स्क्वायर, टू से टू कैंसिल, एक्स ही आपके पास बच गया। इस तरह से आपने किया माइनस टू ए बी, तो माइनस टू ए कितना है अंडर रूट एक्स, बी कितना है वन बाई अंडर रूट एक्स, तो अंडर रूट एक्स से अंडर रूट एक्स कैंसिल हो गया, माइनस टू आपके पास बच गया, तो एक्स माइनस टू और इस तरह से वन बाई अंडर रूट एक्स का होल स्क्वायर का क्या आएगा, वन का स्क्वायर वन और अंडर रूट एक्स का स्क्वायर एक्स। तो इस तरह से आपने किया है यहाँ पर। फिर आपने क्या करना है, इनको अलग अलग से इंटीग्रेट करना है। एक्स को इंटीग्रेट अलग से किया, टू को इंटीग्रेट अलग से किया और वन बाई एक्स को इंटीग्रेट अलग से किया। एक्स की इंटीग्रेट किया तो एक्स स्क्वायर अपॉन टू आ जाएगा और आपके पास इंटीग्रेशन ऑफ वन, यहाँ पर कुछ नहीं है, इसका मतलब वन होगा, तो वन की इंटीग्रेशन तो एक्स ही होती है, तो इस तरह से टू एक्स आ गया और वन बाई एक्स की इंटीग्रेशन लॉग एक्स होती है जो कि आपको पता है। तो इस तरह से आप इस क्वेश्चन को भी कर सकते हैं। अगर आपने इंटीग्रेशन फार्मूलेज की वीडियोस को नहीं देखा है तो सबसे पहले उस वीडियो को देखें, क्योंकि इंटीग्रेशन फार्मूलेज आपको सबसे पहले याद होने चाहिए कि integration of one by x क्या होता है, इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स क्या होता है, integration of cosecant x secant x क्या होता है। तो इस तरह से आपको पता होना चाहिए ताकि आपको क्वेश्चन को सॉल्व करने में आसानी हो, आप क्वेश्चन को सिंपली सॉल्व कर सके। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन नंबर, इसमें दिया गया है integration of x cube plus five x square minus four upon x square d x. तो देखिए इसमें क्या करना है, जो आपका डिनोमिनेटर में दिया हुआ है इनको आप अलग अलग से कर लो, यानी कि x cube upon x square plus, क्योंकि आपको इंटीग्रेशन करने में मुश्किल होगा इसलिए आपने इसको अलग अलग कर लिया है, इसको अलग कर लो, इसको अलग कर लो और इसको अलग कर लो। जब आप अलग करोगे तो x cube upon x square आ जाएगा जो कि आप आपस में कैंसिल होके एक्स ही बचेगा। इस तरह से five x square upon x square, तो ये फाइव ही बचा, माइनस फोर एक्स स्क्वायर। अब देखिए नेक्स्ट में क्या होगा, तो आपके पास यहाँ पर बचा है x plus five minus four x minus two क्यों लिखा है देखिए, क्योंकि आपके पास फोर अपॉन एक्स स्क्वेयर है और एक्स स्क्वेयर अपॉन में है, इसलिए जब आप इसको न्यूमिनेटर में लिखने की कोशिश करेंगे तो आपका माइनस टू हो जाएगा, क्योंकि इस तरह x raise to power minus two आपका वन बाई एक्स स्क्वेयर ही होता है, तो इसलिए हमने यहाँ ऐसे लिखा है। तो उसके बाद आपने x की इंटीग्रेशन अलग से करो, फाइव की अलग से करो, minus four x x power minus two की अलग से करो। अब इसमें भी जो जो कांस्टेंट टर्म है उनको बाहर निकाल लो। फाइव कांस्टेंट है बाहर कर लिया, फोर कांस्टेंट है बाहर कर लिया। अब इंटीग्रेशन कर लो, x की integration x square upon two होती है, इंटीग्रेशन ऑफ डी एक्स आपका x होता है। और यहाँ पर क्या किया हमने देखिए, x raise to power minus two है तो इसमें भी पावर एक बढ़ाई, प्लस वन कर लिया और माइनस टू प्लस वन किया जैसे हम कर रहे हैं, तो माइनस टू प्लस वन क्या होता है माइनस वन, तो x raise to power minus one और यहाँ पर माइनस वन बच गया, तो माइनस से माइनस प्लस हो जाएगा, इसलिए यहाँ पर लिखा है हमने four by x plus c. तो देखिए four x raise to power minus one, तो x raise to power minus one क्या हो जाएगा वन बाई एक्स, तो इस तरह से हमने यहाँ लिखा है। नेक्स्ट चलते हैं, integration of x cube plus three x plus four upon under root x. तो देखिए इसमें भी आपने क्या करना है, इसको अलग कर लो, इसको अलग से लिख लो और इसको अलग से लिख लो। जब आपने इस तरह से किया तो आपके पास इस तरह से बन गया x cube upon under root x plus three x upon under root x plus four upon under root x. अब देखिए आपको एक फार्मूला पता होगा, x a upon x b, तो ये क्या होता है, ये फार्मूला होता है x a minus b, x a minus b is equals to x a upon x b. ये आपको फार्मूला पता होना चाहिए, तो इस तरह से आप लिख सकते हैं। तो इसमें भी हमने वैसे किया है, देखिए x cube upon under root x है, यानी कि x cube upon x raise to power one by two है। अंडर रूट एक्स को आप इस तरह से लिख सकते हैं, x cube upon x one by two. तो यहाँ पर वही फार्मूला आएगा x a, x a upon x b. X a आपके पास थ्री है, माइनस बी कितना है वन बाई टू है, तो three minus one by two. तो यहाँ पर इस तरह से किया है three minus one by two, x raise to power one है यहाँ पर, तो वन माइनस वन बाई टू और x raise to power one by two है, तो इसको तो आपने माइनस में लिखा ही है। तो फिर नेक्स्ट आपका जब आप करेंगे x three minus one by two, तो ये आपका फाइव बाई टू आ जाएगा, one minus one by two, one by two आ जाएगा, और माइनस वन बाई टू तो माइनस वन बाई टू ही रहेगा। उसके बाद जो कांस्टेंट टर्म है उनको बाहर कर लिया। देन आपने क्या किया, इसकी इंटीग्रेशन की तो एक्स फाइव बाई टू की इंटीग्रेशन की तो आपकी इस तरह से एक पावर बढ़ जाएगी तो five by two plus one हो जाएगा और five by two plus one upon में आ जाएगा। इस तरह से एक्स वन बाई टू की इंटीग्रेशन की तो वो इस तरह से आ जाएगी। माइनस वन बाई टू की इंटीग्रेशन की तो उसमें भी पावर बढ़ जाएगी। तो जब आपने five by two plus one किया तो वो सेवन बाई टू होता है और डिनोमिनेटर में भी सेवन बाई टू आ जाएगा और three by two upon denominator में भी थ्री बाई टू और यहाँ पर minus one by two plus one क्या होता है, वन बाई टू होता है और डिनोमिनेटर में वन बाई टू आ जाएगा। उसके बाद जब आपने इसको सिंप्लीफाई किया तो आपने जब डिनोमिनेटर में सेवन बाई टू है तो ये आपका न्यूमिनेटर में जाके उल्टा हो जाएगा, यानी कि सेवन बाई टू है तो टू बाई सेवन हो जाएगा। तो टू बाई सेवन आ गया। तो जब आपने इसको सोल्व किया तो इस तरह से आपकी वैल्यू आ गई। उसके बाद जो भी कट हो रहा है उसको कट कर लो, थ्री से थ्री कैंसिल हो गया और आपके पास यहाँ पर टू इंटू फोर एट हो गया। तो इस तरह से आपकी इस क्वेश्चन का आंसर आ गया। और यहाँ पर अंडर रूट एक्स लिखा है क्योंकि x one by two under root x ही होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है integration of x cube minus x square plus x minus one upon x minus one. तो देखिए अगर आप यहाँ पर जैसे दिया गया है, अगर आप इसको अलग करते हैं तो ये आपका आएगा x cube upon x minus one, इस तरह से आएगा, क्योंकि प्रीवियस क्वेश्चन में हम ऐसे ही कर रहे हैं। जितने भी हमने एक दो क्वेश्चन पहले किए तो उसमें हमने ऐसे ही किया कि आप डिनोमिनेटर को जो आपका न्यूमिनेटर अपॉन डिनोमिनेटर में लिखा गया है उसको अलग अलग करके लिख लो ताकि आपको सिंप्लीफाई करने में आप आसानी से सिंप्लीफाई कर सके। लेकिन इसमें ऐसा नहीं कर सकते आप, क्योंकि यहाँ पर x cube upon x minus one ही आएगा और इसको इंटीग्रेट करने में आपको मुश्किल होगी। इसलिए आपने करना क्या है, आपने किया कि आपने जो न्यूमिनेटर में दिया गया है उसको आपने x माइनस वन कहीं से अलग करना है ताकि x minus one x minus one आपस में कैंसिल हो जाएंगे न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर में, इसलिए आपने x माइनस वन, तो यहाँ पर स्प्लिटिंग मेथड लगा हुआ है। स्प्लिटिंग मेथड में देखिए जैसे कि यहाँ दिया गया है, यहाँ पर इन दोनों में आपने कॉमन क्या देखा, इन दोनों में कॉमन है एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर को कॉमन ले लिया और एक्स स्क्वायर में ब्रैकेट में ले लिया x square into x x cube होता है minus x square into one x square होता है। अब इन दोनों में कॉमन क्या है, इन दोनों में कॉमन वन है, तो जो आपका स्प्लिटिंग मेथड से रूट्स बनेंगे जैसे कि एक्स स्क्वायर प्लस वन और x minus one upon x minus one. अब एक्स माइनस वन से एक्स माइनस वन कैंसिल हो गया, तो इस तरह से आपके पास only x square plus one ही बचा। तो जब आपने एक्स स्क्वायर प्लस वन ही बचा है तो एक्स स्क्वायर को अलग कर लो, वन की इंटीग्रेशन अलग से कर लो, एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन आपको पता है क्या होती है और वन की इंटीग्रेशन भी, तो ये आपका आंसर आ गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन है, integration of one minus x under x d x. तो ये क्वेश्चन है integration of one minus x under x. तो अंडर एक्स को इनसे मल्टीप्लाई कर लो, अंडर एक्स को वन से मल्टीप्लाई किया तो अंडर एक्स आ गया, और आपने अंडर एक्स को एक्स से मल्टीप्लाई किया तो वो इस तरह से आ गया। अब देखो अंडर एक्स तो अंडर एक्स ही रहेगा, लेकिन यहाँ पर क्या है, ए और यहाँ पर ए वन बाई टू और ए इस तरह से दिया गया, यानी कि ए स्क्वेयर इंटू ए है। तो इसका फॉर्मूला क्या होता है, ए स्क्वेयर प्रोडक्ट ए क्या होता है आपके पास प्लस हो जाता है, यानी कि पावर इनकी ऐड हो जाती है। तो ए स्क्वेयर प्लस ए था तो इसका मतलब two plus one a cube आ जाएगा। लेकिन यहाँ पर क्या दिया गया है, एक्स वन बाई टू दिया गया है, तो one by two plus one आ जाएगा, तो one by two plus one क्या होगा, एक्स थ्री बाई टू। तो इस तरह से इन्होंने यहाँ पर किया है। तो x one by two minus x three by two, तो इसको अलग से इंटीग्रेट करो, इसको अलग से इंटीग्रेट करो। तो जब आपने इन दोनों को अलग से इंटीग्रेट किया तो आपकी इंटीग्रेशन इस तरह से आ जाएगी, x one by two plus one upon one by two plus one minus में इसकी इंटीग्रेशन ये आ जाएगी। और उसके बाद फिर इस तरह से आपने करना है, सोल्व करो आप इसको, one by two plus one आपका थ्री बाई टू होता है और three by two plus one five by two होता है। तो सोल्व करने के बाद आपका आंसर ये बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है fifty number, integration of under x three x square plus two x plus three d x. तो अंडर एक्स को आपने इनके साथ मल्टीप्लाई करना है, तो अंडर एक्स को थ्री एक्स स्क्वेयर के साथ मल्टीप्लाई किया, फिर उसके बाद प्लस अंडर एक्स को टू एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया और थ्री को अंडर एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया। तो इस क्वेश्चन में भी ये फॉर्मूला लगेगा जो कि मैंने प्रीवियस क्वेश्चन में बताया, ए रेस टू पावर टू और a raise to power three, तो इन दोनों को आपस में ऐड कर लो, क्योंकि यहाँ पर जो आपका वेरिएबल है वो सेम है, इसमें क्या है एक्स और एक्स ही है। अगर यहाँ पर होता है अंडर एक्स और बाई होता, थ्री बाई का स्क्वायर, तब आप इसको ऐड नहीं कर सकते थे इन, इनके पावर को। लेकिन यहाँ पर क्या है, वेरिएबल सेम है और आपके पास प्रोडक्ट में है, तो इसलिए आप इसको ऐड कर रहे हैं। अगर प्रोडक्ट की जगह आपका डिवाइड में होता है तो आपको इसको माइनस करना होता, जो कि हमने पहले देखा है क्वेश्चन में। डिवाइड में दिया होता तो आप कैसे करते, under x upon three x square, तो वन बाई थ्री तो कॉमन है, तो वन बाई थ्री कॉन्स्टेंट है, और यहाँ पर एक्स वन बाई टू दिया है और अपॉन में एक्स स्क्वेयर दिया गया है, तो डिवाइड में दिया है तो आपने क्या करना है, माइनस करना होता है इस केस में, तो one by two minus two ऐसे करना था। लेकिन यहाँ पर आपका मल्टीप्लाई में दिया गया है, यानी कि प्रोडक्ट में दिया है, तो आप इसमें ऐड करोगे। तो two plus one by two कर दिया, one plus one by two कर दिया, और वन बाई टू तो आपका ये आपका सिंगल ही है। उसके बाद फिर आपने इनको अलग अलग करके लिखना है, अलग अलग करके इंटीग्रेट करना है। तो इसको अलग से किया, इसको अलग से किया, इसको अलग से किया, कांस्टेंट टर्म को बाहर कर लिया, जैसे कि थ्री कांस्टेंट है तो थ्री को बाहर, टू कांस्टेंट है तो टू को बाहर, थ्री कांस्टेंट है तो थ्री को बाहर। उसके बाद आपने जो यहाँ पर x one five by two की इंटीग्रेशन की, एक्स थ्री बाई टू की इंटीग्रेशन की, एक्स वन बाई टू की इंटीग्रेशन की, जो कि आपको इस टाइम तक तो पता लग ही गया होगा कि कैसे इंटीग्रेशन करते हैं। पावर को वन ऐड कर देते हैं और डिनोमिनेटर में जो आपने पावर को ऐड किया है और जो भी आपका जैसे कि five by two plus one किया है तो डिनोमिनेटर में भी five by two plus one आ जाता है। तो इस तरह से आपने करना है। उसके बाद सिंप्लीफाई कर लेना है। तो सिंप्लीफाई करने के बाद आपका आंसर ये बन जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, sixty number question, integration of two x minus three cos x plus e x d x. तो इसमें भी आपने क्या करना है, इंटीग्रेशन टू एक्स की अलग से करनी है, three x three cos x की अलग से करनी है और ई एक्स की अलग से करनी है। तो इस तरह से करना है। उसके बाद टू कांस्टेंट है तो टू को बाहर कर लिया, थ्री कांस्टेंट है तो थ्री को बाहर कर लिया और इसमें कोई भी कांस्टेंट नहीं है। अब देखिए एक्स की कौन इंटीग्रेशन तो आपको पता ही है, एक पावर बढ़ जाएगी और डिनोमिनेटर में भी वन प्लस वन आ जाएगा। कोस एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है, कोस एक्स की इंटीग्रेशन होती है साइन एक्स प्लस सी, यानी कि साइन एक्स होती है, जो कि आपने फॉर्मूले में पढ़ा होगा। अगर नहीं पढ़ा है तो मैंने यहाँ पर भी लिखा है कि इंटीग्रेशन ऑफ कोस एक्स क्या होता है, साइन एक्स होता है। तो साइन एक्स यहाँ पर मैंने लिखा है integration of cos x, sine x three constant था तो थ्री को वैसे के वैसे लिख लिया। अब ई एक्स की इंटीग्रेशन तो ई एक्स ही होती है और डिनोमिनेटर में d y d x of x तो वो की वन आता है, जो कि मैंने पहले भी बताया है। तो उसके बाद आपको सोल्व करने पर ये आंसर आपका आ जाएगा two x square upon x, two से टू कैंसिल आ गया तो एक्स स्क्वेयर और थ्री साइन एक्स का थ्री साइन एक्स और ई एक्स का ई एक्स, तो ये आपका आंसर आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है integration of two x square minus three sine x plus five under x d x. तो इसमें भी आपने टू एक्स की इंटीग्रेशन अलग से करनी, थ्री एक्स साइन एक्स की अलग से और फाइव हंड्रेड एक्स की अलग से। अब देखिए integration of sine x, integration of cos x क्या होता है, साइन एक्स होता है, लेकिन इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स क्या होता है, माइनस कोस एक्स होता है। ये आपने ध्यान रखना है। इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स क्या होता है, माइनस कोस एक्स होता है। और अगर आपका derivative of differentiation of sine x क्या होता है, वो होता है कोस एक्स। तो इसमें उल्टा होता है, देखिए जैसे कि डिफ्रेंशिएशन ऑफ साइन एक्स क्या होता है, वो होता है कोस एक्स, और इंटीग्रेशन ऑफ साइन एक्स क्या होता है, वो होता है माइनस कोस एक्स। तो ये डिफरेंस है।
तो इस तरह से फिर आप इसको सॉल्व कर लोगे। एक्स स्क्वायर की इंटीग्रेशन तो आपको आती है, साइन एक्स की मैंने अभी बता दी कि माइनस कॉस एक्स होती है, और वन बाई टू की इंटीग्रेशन आप जानते हैं एक्स वन बाई टू क्या आएगा। तो जब आपने इसको सॉल्व किया, सॉल्व करने के बाद आपका आंसर ये आ जाएगा। तो इस तरह से आपने इस क्वेश्चन को भी सॉल्व करना है। नेक्स्ट देखते हैं अब एटी नंबर क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, एग्जाम में बन सकता है इस तरह का क्वेश्चन। तो integration of secant x bracket secant x plus tan x, तो आपने सीकेंट एक्स को मल्टीप्लाई कर लिया इनके साथ, तो सीकेंट एक्स को सीकेंट एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो वो आ जाएगा आपके पास सीकेंट स्क्वायर एक्स, और सीकेंट एक्स को टेन एक्स के साथ मल्टीप्लाई किया तो वो सीकेंट एक्स टेन एक्स किया वो आ जाएगा। तो उसके बाद आपने इनकी इंटीग्रेशन अलग से की। अब देखिए जो आपकी सीकेंट स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन होती है वो होती है टेन एक्स, ये आपको पता होना चाहिए। तो सीकेंट स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है टेन एक्स, और आपकी integration of secant x tan x क्या होता है सीकेंट एक्स होता है, ये भी आपको पता होना चाहिए। अगर आपको फॉर्मूलेज पता है तो आप क्वेश्चन को सिंपली आप सॉल्व कर सकते हैं। Integration of secant square x tan x आ गया, और integration of secant x tan x d x क्या आ गया सीकेंट एक्स आ गया, और सी तो आपका कांस्टेंट होता है जो कि आपने लिखना ही है हर केस में ही। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है nineteen number question, integration of secant square x upon cosecant square x. तो इसको कैसे सॉल्व करना है, तो फर्स्टली आपको पता होना चाहिए कि वन बाई कोस एक्स क्या होता है, यानी कि inverse of cos x, one by cos x, cos x का इनवर्स क्या होता है सीकेंट एक्स के इक्वल होता है, जो कि मैंने यहाँ पर भी लिखा है। और इसी तरह से इनवर्स ऑफ साइन एक्स क्या होता है कोसिकेंट एक्स होता है, यानी कि one by sine x cosecant x होता है। तो मैंने वैसे ही यहाँ पर लिखा है कि सीकेंट स्क्वायर एक्स को मैंने one by cos square x लिख लिया और कोसिकेंट स्क्वायर एक्स को one by sine square x लिख लिया। अब ये यहाँ पर one by cos square x तो वैसे का वैसा, इसको मैंने जब न्यूमिनेटर में लेके गया तो ये उल्टा हो जाएगा, one by sine square x था, ऊपर जाके ये sine square x upon one बन जाएगा। अब देखिए sine square x upon cos square x, तो ये आपका टेन स्क्वायर एक्स आ जाएगा। अब टेन स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन आपको पता नहीं है कि टेन स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन क्या होती है, लेकिन आपको सीकेंट स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन पता है, इसलिए आपको एक फॉर्मूला पता होना चाहिए। आपने ट्रिग्नोमेट्रिक्स में पढ़ा होगा कि one plus tan square x किसके इक्वल होता है, सीकेंट स्क्वायर एक्स के इक्वल होता है। जब आपने टेन स्क्वायर एक्स को आपने चेंज करना है सीकेंट स्क्वायर एक्स में, इसलिए आपने वन को इस साइड ले गए तो वो क्या आ गया आपका secant square x minus one. तो secant square x minus one आपने टेन स्क्वायर एक्स की जगह लिख लिया। अब सीकेंट स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन अलग से की, वन की अलग से की। अब सीकेंट स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन मैंने अभी बताई टेन एक्स होती है और वन की इंटीग्रेशन तो एक्स होती है, तो tan x minus x plus c, इस तरह से आपका आंसर आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है integration of two minus three sine x upon cos square x d x. अगर आपने हमेशा याद रखना है, अगर ड्यूमिनेटर में इंटीग्रेशन के क्वेश्चन में या फिर डिफ्रेंशिएशन में भी अगर आपके जो डिनोमिनेटर में सिंगल में ही लिखा हो, यानी कि ना तो प्लस में लिखा हो ना माइनस में, तो आप इसको सिंप्लीफाई कर लो, यानी कि न्यूमिनेटर को अलग कर सकते हैं आप, two by cos square x जैसे कि, और three sine x upon cos square x, जैसे कि हमने प्रीवियस क्वेश्चन में भी किया है शायद थर्ड या फोर्थ क्वेश्चन में। तो इस तरह से ही अब देखिए two upon cos square x यानी कि one upon cos square x क्या होता है, सीकेंट स्क्वायर एक्स होता है, और three sine square three sine x है यहाँ पर, three sine x upon cos square x, cos square x को आप लिख सकते हैं cos x into cos x. अब देखिए sine x upon cos x तो आपका सीकेंट एक्स हो जाता है, टेन एक्स हो जाता है, सॉरी टेन एक्स हो जाता है। टेन एक्स का फॉर्मूला क्या होता है, tan x is equals to sine x upon cos x, ये आपका आ जाता है। और आपके पास बचा क्या फिर वन अपॉन कोस एक्स। अब वन अपॉन कोस एक्स को आप क्या लिख सकते हो, सीकेंट एक्स, क्योंकि अभी बताया कि इनवर्स ऑफ कोस एक्स क्या होता है, सीकेंट एक्स होता है। तो इस तरह से फिर आपने यहाँ पर लिख लिया, जब आपने सोल्व किया तो इस तरह से आपका आ जाएगा। ये आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसको आप ये गलती से आ गया यहाँ पर, तो इस तरह से आएगा फिर two one upon cos cos square x क्या था, सीकेंट स्क्वायर एक्स, और वन अपॉन कोस एक्स आपका सीकेंट एक्स, और sine x upon cos x जो कि मैंने अभी बताया टेन एक्स होता है। तो सीकेंट स्क्वायर एक्स की इंटीग्रेशन टेन एक्स होती है और सीकेंट एक्स टेन एक्स की इंटीग्रेशन सीकेंट एक्स होती है। तो इस तरह से ट्वेंटी क्वेश्चन कर लिए। नेक्स्ट अब इस एक्सरसाइज में दो एमसीक्यू क्वेश्चन है, उनको देखते हैं। तो एमसीक्यू क्वेश्चन में फर्स्ट है anti derivative of under root x plus one by under root x equals to. Firstly आपको पता होना चाहिए एंटी डेरिवेटिव और कुछ नहीं, इंटीग्रेशन ही है। तो जहाँ पर भी एंटी डेरिवेटिव लिखा हो तो समझ आना है वहाँ पर आपको इंटीग्रेशन से आपको क्वेश्चन को सोल्व करना है, यानी कि इसकी इंटीग्रेशन क्या होगी। तो देखिए एक्स को आप लिख सकते हैं x one by two under root x को, तो अंडर रूट एक्स को तो आपने लिख लिया वन बाई टू, और वन बाई अंडर एक्स यानी कि x minus one by two, क्योंकि one upon x one by two है, इस तरह से है। अंडर रूट एक्स को एक्स वन बाई टू भी लिख सकते हैं, और ये आपका न्यूमिनेटर में जाके माइनस में हो जाएगा क्योंकि डिनोमिनेटर में प्लस में है तो न्यूमिनेटर में माइनस में हो जाएगी पावर, तो x minus one by two. अब इंटीग्रेशन की सिंपली आप इंटीग्रेशन कर सकते हैं x one by two plus one upon one by two plus one, और इस तरह से इसको भी सॉल्व किया तो आपका आंसर आ जाएगा सॉल्व करने पर two upon three x three by two plus two x one by two plus c. तो आपने ऑप्शन में देखना है इस तरह का आंसर कौन सा है। तो ऑप्शन में फर्स्ट नहीं है, सेकंड भी वन बाई टू है, हमें चाहिए टू एक्स के, तो ये भी नहीं है। थर्ड आपका ऑप्शन राइट होगा, तो थर्ड इसका राइट आंसर है।
नेक्स्ट देखते हैं twenty number question, twenty two number question. तो इसमें आपके पास दिया गया है अगर if d by d x of f x is equals to four x cube minus three upon x four है, और आपके पास दिया गया है कि जो आपका एफ ऑफ टू है वो जीरो अगर दिया हो तो आपके पास एफ एक्स क्या होगा। फर्स्टली आपके पास एफ एक्स दिया ही नहीं है तो आप इसको इंटीग्रेट करके एफ एक्स निकाल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर डी बाई डी एक्स है। अगर आप इसको इंटीग्रेट करेंगे तो आपके पास एफ एक्स बच जाएगा, क्योंकि एंटी डेरिवेटिव करेंगे, यहाँ पर तो डिफ्रेंशिएशन दी है। अगर इसको आप एंटी डेरिवेटिव करते हैं यानी कि इंटीग्रेट करते हैं तो एफ एक्स आ, आ जाएगा। को बोथ साइड इंटीग्रेट करना पड़ेगा। इसको इंटीग्रेट किया तो एफ एक्स बच गया, और इसको इंटीग्रेट किया तो इसकी पावर तो एक बढ़ जाएगी, यानी कि इसको पूरे को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो पूरे को इंटीग्रेट करेंगे तो इस तरह से आपने फिर इंटीग्रेट करने पर आपका ये आंसर आ जाएगा, यानी कि आपकी integration I f x is equals to x four plus one by x cube plus c. अब देखिए सी तो एक कांस्टेंट टर्म है, तो सी की वैल्यू हमें पता होनी चाहिए। इस तरह से हम एफ एक्स को निकाल सकते हैं। अब देखिए हमारे पास एक कंडीशन दी है कि एफ टू आपके पास जीरो दिया है। अगर हम इसमें एफ टू भर देते हैं, अगर हम एफ एक्स की जगह टू भर देते हैं तो एफ टू भर दिया तो आपके पास ये आ जाएगा सोलह plus one by eight plus c, इस तरह से आ जाएगा। अब आपके पास एक कंडीशन थी कि एफ टू आपके पास जीरो दिया है, यानी कि एफ टू की जगह अब हमने जीरो लिख दिया, और फिर हम इस तरह से सी की वैल्यू को निकाल सकते हैं। सी की वैल्यू आपके पास minus one twenty nine upon eight आ गई। अब ये जो सी की वैल्यू आई है इसको आपने जहाँ एफ एक्स हमने निकाला था वहाँ पुट कर दो, क्योंकि वो कांस्टेंट टर्म थी उसको हमने चेंज करना था, इसलिए आपने जब इसमें सी की जगह minus one by twenty eight twenty nine upon eight लिखा तो आपका आंसर आ जाएगा, जो कि यहाँ पर इस तरह से आ गया। तो ऑप्शन में देखते हैं कौन सा क्वेश्चन ऑप्शन राइट होगा। तो फर्स्ट आपका x four plus one by x cube minus one twenty nine upon eight, तो यानी कि फर्स्ट ऑप्शन ही आपका राइट है। तो इस तरह से इसका राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। तो हमने 7.1 EXERCISE को सॉल्व कर लिया है। इसके बाद हम 7.2 EXERCISE को सॉल्व करेंगे।